हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए, चुस्त रहिए, एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। एंटरटेनमेंट बहुत आ रहे हैं जो कि आपको कंफ्यूज कर देते हैं कि कौन सा शो देखें। कॉन्सेप्ट जो है एक ही टाइम पे बहुत सारे अच्छे आ रहे हैं। अब वो आप पे डिपेंड है कि आप कौन से सितारे और कौन से प्रोडक्शन और कौन सा कॉन्सेप्ट आपके दिल को छू के जाता है। लेकिन अगर ये बात कहें कि जिनके फर्स्ट सीज़न काफ़ी अच्छे गए हो, काफ़ी पॉपुलर रहे हो, तो उनका अगर नया सीज़न आने वाला हो तो सर्चिंग बहुत तेज़ी से हो जाती है, क्योंकि ऑलरेडी वो पहले पॉपुलर होकर गए हैं। ऐसे ही मैं बात करने वाली हूँ काफ़ी शो की जो कि नया सीज़न आने वाला है। और वैसे भी कलर पे तो बाहर है भैया, पुराने सीज़न के नए सीज़न लौटा रहे हैं। अब थोड़ा डर गया है क्योंकि मॉल की जो है इतनी जल्दी बंद हो रहा है, इसीलिए जो वेटिंग में डले हुए शो थे जिनका नया सीज़न आना था उन्हें थोड़े टाइम के लिए डिले कर दिया है। कहा है मीटिंग वगैरह डिस्कस होगा तो देखते हैं इनका नया सीज़न लाएंगे नहीं लाएंगे। जो पॉपुलर है उनके बारे में सोच रहा है, और जो पॉपुलर होके ही नहीं गए हैं, जो एकदम बंद हो गए हैं, या फिर जो है बस फैंस ने उनके बारे में ट्रेंड वगैरह कर दिया है, तो जो है उन्हें जो है टाइम क्या, उन्हें तो कह रहा है जल्दी दो भैया अपना शो। पता नहीं किसकी क्या पॉलिसी है, लेकिन चलिए आपको बताने वाले हैं हम दो शो के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे आपके Madam Sir के बारे में, जो अभी कुछ टाइम पहले ही ऑफ ईयर हुआ है। ऐसे में जो है जब वो ऑफ ईयर हुआ था तो पूरी टीम ने जो है सोशल मीडिया में एक मैसेज दिया था कि हम जल्दी ही नए सीज़न में लौटेंगे और जल्दी ही शूटिंग शुरू करेंगे। ऐसे में लग रहा था बस उसका नया सीज़न शुरू हो जाएगा, शूटिंग शुरू हो जाएगी, जहाँ पे फैंस ने मुझसे भी कई बार कमेंट करके पूछा कि Madam Sir का प्रोमो कब आएगा, तो मैंने यही बोला कि मई जून तक आएगा। अभी शूटिंग शुरू नहीं हुई है, लेकिन मई जून तक प्रोमो आएगा। भाई जो गूगल बताएगा हम भी वही बताएंगे। तो ऐसे में फैंस कहाँ मई जून का वेट करेंगे, उन्हें तो लग रहा था कि भाई वो तो अभी कह रहे थे शूटिंग करेंगे, फिर क्यों नहीं आया। तो ऐसे में उन्होंने ट्विटर पे ट्रेंड कर दिया। ऐसे में Madam Sir बहुत ट्विटर पे ट्रेंड हुआ और बोला कि भाई इसने बोला था कि ये जल्दी आ जाएगा, जल्दी शूटिंग शुरू करेंगे, तो फिर इसका नया सीज़न देखने को क्यों नहीं मिल रहा है। अब भाई मुझे तो लगता है उनके बारे में गुल्की जोशी या बाकी सितारे या उसका प्रोडक्शन जो है वही खबर दे तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन अभी भी गूगल मई जून बोल रहा है। अब बात आती है आपके दूसरे बड़े शो की, swargni. ये शो कलर की पूरी नींव हिला दी थी इसने, इतना प्यारा शो था। ये कहें कि भाई मेरे तो दिल को छू के गया था, जहाँ पे मुझे सबसे प्यारी tejasswi prakash लगी थी। tejasswi prakash आज की डेट में ही बहुत प्यारी हैं, लेकिन ये उन दिनों में भी मुझे बहुत प्यारी लगी थी, 2015 में भी।
कह सकते हैं कि ये गोलू मोलू सी, क्वीट सी और जो है नेगेटिव रोल में दिल को छू गई थी। कोई होता है ना नेगेटिव रोल दिल को छू जाता है, जैसे कुंडली भाग्य में पृथ्वी, पुन्नू बेबी, यार वो नेगेटिव रोल ज़रूर है लेकिन दिल को छू जाते हैं। तो ऐसे बहुत कम देखने को मिलते हैं कि आपको जो नेगेटिव रोल दिया जा रहा है उसमें आप दिल को छू रहे हैं, लोग आपसे नफरत नहीं कर रहे लेकिन आपको देखने के लिए मजबूर हो रहे हैं। तो ऐसे में इसका नया सीज़न जल्दी ही आपको देखने को मिलने वाला है। न्यूज़ काफ़ी वायरल हो रही है कि इसके जल्दी ही कास्टिंग शुरू करेंगी आपकी रश्मि मैम और जल्दी ही रश्मि मैम अपना शो लाने वाली हैं swargni. जैसे आपको बताया था कि ससुराल सिमर बंद करेंगी और अपना नया शो लाएंगी। ऐसे में न्यूज़ तो यही वायरल हो रही है क्योंकि Sasural Simar at this time TRP अच्छी नहीं दे रहा है और या तो ये कहें उसमें सुपर नेचुरल इन्होंने ज़्यादा ही दिखा दिया है। अब कौन सी कास्ट होनी है, कौन को हायर करेंगी, ये तो आने वाले टाइम में ही पता चलेगा। तो ऐसे में कह सकते हैं कि ये दोनों शो काफ़ी ज़्यादा सर्च किए जा रहे हैं। तो इन दोनों शो में से आपका फेवरेट शो कौन सा है कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।